तो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको बॉश वॉशिंग मशीन का ड्रम डिस्केल आपको कैसे करना है। तो करने से पहले आपको सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि ड्रम डिस्केल हम करते क्यों हैं। तो ड्रम डिस्केल हम लोग इसलिए करते हैं जिससे कि मशीन जो है वो इंटरनली क्लीन हो सके, अंदर से जितने भी बैड ऑर्डर्स हैं वो सब निकल सके, ड्रम में थोड़ा भी जंग ना लगे और जो ड्रम की जो रनिंग परफॉर्मेंस है वो लंबे टाइम तक अच्छा परफॉर्म करे और लंबे टाइम तक ये मशीन चलती रहे अच्छा से अच्छे से। तो इसीलिए हम ड्रम डिस्केल करते हैं। तो ऊपर से तो हम लोग क्लीन कर लेते हैं, बट इंटरनली क्लीन करने के लिए हमें ड्रम डिस्केल करना पड़ता है। तो ड्रम डिस्केल हम कैसे करेंगे? तो ड्रम डिस्केल के लिए आता है ड्रम स्केलर पाउडर, तो जो हमें मार्केट से परचेस करना होता है। तो उस पर मैंने वीडियो बनाया है कौन सा पाउडर परचेस करना है जो आपको सस्ते में भी पड़े, उसका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहे, तो उसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं कि ड्रम के अंदर ये जो होल्स होते हैं, कपड़े धोते समय क्या होता है कि वो होल्स ब्लॉक भी हो जाते हैं। तो ड्रम डिस्केल करने से क्या होता है कि जो होल्स हैं वो क्लीन भी हो जाते हैं और ओपन, जितने पोर्स हैं सब ओपन भी हो जाते हैं, जिससे कि जो पानी है वो अच्छे से ड्रेन हो जाता है। तो मैं आपको एक बार ड्रम के अंदर से दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए ये ड्रम है, तो इसमें ये सारे होल्स हैं जिससे कि पानी बाहर निकलता है। तो ये ड्रम को क्लीन करने के लिए हम ये ड्रम डिस्केल का यूज करते हैं। ये देखिए सामने प्लेन है और नीचे ऊपर पूरा ये नट है, जो आप ये पूरा देख रहे हैं, ये पूरा वो है नट है। तो ड्रम डिस्केल करना ज़रूरी है और हमें इसे कब कब करना चाहिए, तो हर फाइव टू सिक्स मंथ्स पे हमें ड्रम डिस्केल करना ज़रूरी है, क्योंकि ये ड्रम अगर ख़राब हो गया तो इसकी जो प्राइस है बहुत हाई है, दस से बारह हज़ार तक आपके लग सकते हैं ड्रम में दूसरा वॉशिंग मशीन में दूसरा ड्रम लगवाने के लिए। तो हमें इसको इंटरनली क्लीन करते हुए इसका फंक्शन जो है वो अच्छे से लंबे टाइम तक ये काम करते रहे, सारा पानी अच्छे से ड्रेन हो सके, कपड़े भी अच्छे से वॉश हो सके, तो उसके लिए हमें ड्रम डिस्केल करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए अब मैं आपको बताती हूँ कि ड्रम डिस्केल मैं कैसे करती हूँ और कैसे करना चाहिए। फ्रेंड्स ड्रम डिस्केल के लिए मैंने ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से परचेस किया था drum डिस्केल पाउडर। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कौन सा यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है I F B का ड्रम डिस्केलर पाउडर। बहुत लोगों ने क्वेश्चन किया था कि ड्रम डिस्केल बॉश कंपनी का बॉश कंपनी का ही आपने ड्रम डिस्केलर पाउडर क्यों नहीं लिया है। तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि बॉश वॉशिंग मशीन का ड्रम डिस्केलर पाउडर बहुत कॉस्टली भी होता है और नॉर्मल भी अगर हम लेते हैं तो उसमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। जिस तरीके से डिटर्जेंट लेते समय हम अपनी चॉइस रखते हैं, उसी तरीके से ड्रम डिस्केल करने के लिए उसके पाउडर भी लेने के लिए हम अपनी चॉइस रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मैंने ऑर्डर किया था, तो यहाँ पे मुझे फाइव पाउचेज मिले थे। इस पर मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है अनबॉक्सिंग करते हुए कि मुझे कितने का ये पड़ा था। तो देखिए मैंने लास्ट अप्रैल में स्टार्टिंग अप्रैल में ड्रम डिस्केल किया था और तब से मैंने देखिए रखा हुआ है, बिल्कुल भी ये खराब नहीं हुआ है। अभी मैं इससे थ्री टाइम्स एक्स्ट्रा भी ड्रम डिस्केल करूंगी। तो मैं यहाँ पे तीन पैकेट्स रख दे रही हूँ। सेकंड पैकेट मैं यूज़ करने जा रही हूँ, एक मैं कर चुकी हूँ और तीन ऑलरेडी मेरे पास बचा हुआ है। टोटल मैंने फाइव पाउचेस एक ही बार ऑर्डर किया था। तो ड्रम डिस्केल करने के लिए यहाँ पे मशीन में एक ऑप्शन देता है ड्रम डिस्केल का। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, पावर मैंने ऑन कर दिया है और मैं यहाँ पे ड्रम डिस्केल को सिलेक्ट कर दूंगी। तो यहाँ पे सिलेक्ट करने से यहाँ पे एक घंटे टेन मिनट्स ले रहा है। अब मैं ये पाउच को ओपन करके इस ड्रम में ऐसे ही डाल देना है। तो ये पाउडर होता कैसे है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। शुगर के टाइप का ये पाउडर होता है, ड्रम डिस्केलर पाउडर। तो ये मैं इस ड्रम में एज it is ऐसे ही डाल देना है। कोई फर्क नहीं पड़ता है फ्रेंड्स कि बॉश कंपनी का है तो हमें बॉश कंपनी का ही डालना है। ये मैं सेकंड टाइम ड्रम डिस्केल कर रही हूँ। फर्स्ट टाइम जब मैंने किया था तो उसका भी मैंने वीडियो बना के डाला हुआ था, आप चाहे तो वो भी देख सकते हैं। तो ये मैं सेकंड टाइम डाल रही हूँ। तो ड्रम में मैंने ऐसे ही डाल दिया है। डोर को बंद कर देंगे और इसके बाद हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे मैंने ड्रम डिस्केल सेलेक्ट कर दिया है। टाइमिंग जो भी ये ले रहा है, ठंडे पानी से ही ये ड्रम को डिस्केल करेगा। बस हमें यहाँ से क्या करना है, स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट करने के बाद अब जो भी इसका ड्रम डिस्केल का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा और ड्रम बहुत अच्छे से चमकने लगता है। अभी जब कंप्लीट होगा तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि देखिए क्या शाइन आती है और मशीन अंदर से कितनी अच्छी क्लीन हो जाती है। अब मैं आपको स्पीडली बताऊंगी, सबटाइटल के साथ स्पीडली दिखाऊंगी कि धीरे हर टाइम पे बीस बीस मिनट पे क्या हो रहा है। इतना लंबा वीडियो मैं नहीं बना सकती हूँ, तो इसीलिए मैं आपको बीस बीस मिनट पे छोटे छोटे वीडियोस बना के आपको इस फंक्शन को कम्प्लीटली दिखाऊंगी। डीस्केलिंग में एक्चुअल मशीन करता क्या है कि जो डिटर्जेंट ये वाला होता है इसमें झाग बहुत ज़्यादा बनता है और ये पानी के साथ मिक्स होके क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज हर मोशन में मशीन चला चला के एकदम ड्रम को क्लीन कर देता है। और पानी का जो ये है इतना इफेक्टिव होता है, थोड़ा सा सोडा टाइप में होता है कि जब पानी ड्रेन हो रहा होता है तो उसके रास्ते में जो भी जर्म्स, जो भी बैड ऑर्डर्स होते हैं वो सारा अपने साथ निकाल के बाहर लेके चला जाता है। तो इसीलिए ड्रम डिस्केल करना बहुत ज़रूरी है। आप देखिए कितना सारा झाग इसमें बन गया है। आप इस टाइम पर मशीन अगर पॉज भी करेंगे तो भी मशीन पॉज नहीं होगी, क्योंकि ये जब कंप्लीट होगा तभी डोर ओपन होगा, उससे पहले डोर ओपन नहीं हो सकता।
ड्रम डिस्केल का ये जो हमने फीचर सेलेक्ट किया था फंक्शन, वो कंप्लीट हो गया है, लेकिन ड्रम डिस्केल अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। इसके बाद हमें एक काम और करना है, वो क्या, तो मैं आपको बता, मशीन को पहले ऑफ कर लेना है। उसके बाद अभी डी स्केल के बाद हमें एक बार इसको रिंस करना है कि थोड़ा बहुत अगर जो झाग आप देख रहे हैं और ड्रम में जो भी झाग थोड़ा बहुत लगा हुआ मेरे को अभी हल्का हल्का दिखाई दे रहा है, तो बहुत लोगों ने यही शिकायत की थी कि ड्रम डिस्केल के बाद भी ड्रम क्लीन नहीं हो रहा है। तो ड्रम डिस्केल के बाद हमें रिंस करना भी बहुत ज़रूरी है, तो ये आपको बहुत ध्यान देना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने रिंस सेलेक्ट कर दिया, यहाँ पे टाइमिंग आ गया है, तो मैं एक बार फिर से इसे स्टार्ट कर दे रही हूँ। अब यहाँ पे रिंस हो रहा है, तो इसके साथ मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी आपको बता दे रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपके वॉशिंग मशीन में ड्रम डी स्केल का ये फंक्शन नहीं दिया है तो आप कौन सा सिलेक्ट करके ड्रम डी स्केल करेंगे, तो उसके लिए आपको करना क्या है कि जो भी आपके फैब्रिक में जिसमें भी टाइमिंग सबसे ज़्यादा ले रहा है, एक घंटे डेढ़ घंटे के आसपास जो भी टाइमिंग वॉशिंग का लेता है, तो उसको भी आप सिलेक्ट करके ड्रम डी स्केल कर सकते हैं। जैसे यहाँ कॉटन पे एक घंटे लेता है, तो जैसे आप चाहेंगे तो कॉटन को सिलेक्ट करके ड्रम वो पाउडर इसमें डाल के आप सिलेक्ट कर दीजिए, ये भी ड्रम डिस्केल का काम करेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात कि जब ड्रम डिस्केल हो जाए तो हमें इसका ड्रेन पंप मेंटेन जो नीचे दिया रहता है उसे भी क्लीन करना है। डिटर्जेंट ट्रे है उसे भी हम थोड़ा क्लीन करेंगे। तो इस पे मैंने ओवरऑल वीडियो बनाया हुआ है, उसका भी लिंक दे दूंगी, आप एक बार उसे ज़रूर देखें अगर आप चाहते हैं कि मशीन को अच्छे से क्लीन करना डीपली, तो आपको ये दो चीज़ों को भी क्लीन करना है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान देना है कि ड्रम डिस्केल के बाद आपको चौबीस घंटे तक कपड़ों को धोना नहीं है, चौबीस घंटे के बाद ही आप कपड़े डाल के वॉश करना है आपको।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी में कितना सारा थोड़ा बहुत झाग निकल गया है। अगर आप रिंस नहीं करेंगे तो यही दिक्कत आएगी, ब्लॉक्स में थोड़े थोड़े सा डिटर्जेंट रह जाता है। तो आपको डिस्केलिंग के बाद रिंस करना बहुत ज़रूरी है।
यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है, एंड का साइन आ गया है।
देखिए कितना झाग आपको दिखाई दे रहा है।
पहले मशीन को ऑफ कर देना है और डोर को ओपन कर देना है।
रिंस करने से पूरा ही ड्रम बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है।
डोर ओपन करके हमें आधे घंटे के लिए डोर को ऐसे ही ओपन करके रखना है, जिससे कि जो अंदर की स्टीम है वो बाहर आके मशीन अंदर से भी साफ हो सके। और अब लेने लेना है हमें कॉटन, और उससे हम अंदर को वाइप करना है, और जो रबड़ पार्ट है उसके अंदर भी थोड़ा बहुत पानी रहता है उसको भी वाइप करना है।
चलो।
ये पूरा मैं वाइप कर रही हूँ, ये रबड़ के नीचे भी जो है इसे भी वाइप करके पूरा पानी सुखा देना है। और अब ड्रम में भी अंदर भी मैं थोड़ा थोड़ा सा पोंछ दे।
ये देखिए इस पे भी कितना सारा पानी है। ये देखिए, पहले मैं आपको ड्रम के अंदर दिखा देती हूँ कि कितना शाइन आ रहा है ड्रम में से और कितने अच्छे से ये क्लीन हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ड्रम कितना चमक रहा है। ये देखिए, मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था और अब देखिए थोड़े भी होल्स ब्लॉक नहीं है। बहुत लोग कहते हैं कि होल्स ब्लॉक हो जाता है, तो आप गलती यही करते हैं कि ड्रम डिस्केल के बाद आप रिंस नहीं करते हैं, तो हमेशा एक बार रिंस ज़रूर करना है। ये देखिए कितने अच्छे से ड्रम पूरा शाइन कर रहा है, पूरा मैंने सुखा दिया है। इधर भी पानी रहता है तो इधर भी मैंने देखिए पूरा क्लीन कर दिया है। तो डोर को ऐसे ओपन रखेंगे। इसी के साथ ये ड्रेन पंप को भी मैं क्लीन करूंगी और ये डिटर्जेंट ट्रे भी साथ ही साथ में क्लीन कर देना है। तो इससे मेरा मशीन ओवरऑल क्लीन रहेगा। फिर बंद करने के बाद मैं पूरे बॉडी को भी अच्छे से एक बार क्लीन कर दूंगी, थोड़ा सा गर्म पानी में कपड़े डाल के इसको अच्छे से पोंछ दूंगी। छः महीने में तो एक बार डीप क्लीन करना ही चाहिए। तो मैं आपको ड्रम मेंटेनेंस का मैं आपको वीडियो भी इसमें नहीं दिखा रही हूँ, उसका अलग वीडियो आप देख लीजिएगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। तो चलिए अब वीडियो को बंद करते हैं। डोर को मैं ऐसे ओपन रहने दे रही हूँ। फ्रेंड्स, और भी कोई क्वेरी है, आपको कुछ भी पूछना है ड्रम डिस्केल से रिलेटेड या फिर बॉश मशीन से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको तुरंत जवाब दूंगी। और फिर आपके घर में भी बॉश वॉशिंग मशीन है या कोई भी कंपनी का फ्रंट लोड मशीन है तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो बनाती हूँ अपने एक्सपीरियंस बेस्ड पे बनाती हूँ, तो आपको मेरी वीडियो से बहुत सारी हेल्प मिल सकती है। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।